नमस्कार किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले तरबूज की सेकेंड ड्रिंचिंग के बारे में कि सेकेंड ड्रिंचिंग आपको क्यों करनी ज़रूरी है, इसमें क्या आपको लेना है, कौन सा फंगिसाइड लेना है, कौन सी टॉनिक लेना है, कौन सी खाद लेना है, इसके बारे में आज हम पूरी बात करने वाले हैं। और सबसे मैंने कि सेकेंड ड्रिंचिंग आपको कब करनी चाहिए, तो ये सेकेंड ड्रिंचिंग आपको तरबूज है, खरबूजे है, उसमें ज़रूर करनी चाहिए, जिससे आपको आने वाले रोग है वो आपको नहीं आएंगे, ग्रोथ आपकी बहुत अच्छी रहेगी, ग्रीननेस रहेगी आपके हार्वेस्टिंग के समय में आने की। जो हार्वेस्टिंग जब आप करते हो, तरबूज जब तोड़ाई में आता है तो उसमें क्या आता है, कभी कभी बिल्ट रोग हो जाता है, सूखने वाला रोग हो जाता है। तो अगर हम पहले से ही इसको अगर प्रिपेयर करेंगे, जड़ों को मजबूत करेंगे, तो वो बाद में ये दिक्कत हमें नहीं आएगी और बाद में हमें कोई भी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो इसके लिए हमें पहले, जैसे कि हमने अभी इसके पहले बताया था कि ये फर्स्ट ड्रिंचिंग करना है, उसके बाद ये सेकेंड ड्रिंचिंग करना है। सेकेंड ड्रिंचिंग प्लांटेशन से 7 से 8 दिन के बाद करना है, और अगर आपने डायरेक्ट सीड्स लगाए हो तो 20 दिन की अवस्था में सेकेंड ड्रिंचिंग करना है। जब 20 दिन का आपका पौधा हो जाता है तो उसमें सेकेंड ड्रिंचिंग करना है। सेकेंड ड्रिंचिंग में आपको किसान भाई ऐसे फंगिसाइड लेंगे हम, साथ में ग्रोथ नाशक लेंगे, साथ में एक खाद लेंगे। इसमें हम कीटनाशक बिल्कुल नहीं लेंगे क्योंकि कीटनाशक की हमें आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हमने फर्स्ट ड्रिंचिंग में इसको लिया था। अगर आपने फर्स्ट वीडियो नहीं देखा है तो वो फर्स्ट ड्रिंचिंग का आप जाके हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हो, जिससे आपको आइडिया मिलेगी कि फर्स्ट ड्रिंचिंग आपको कब करना है। प्लांटेशन के 3 से 4 दिन बाद आपको फर्स्ट ड्रिंचिंग करना था, उसके 3 दिन बाद हमें सेकेंड ड्रिंचिंग करना था, जैसे कि प्लांटेशन से 7 से 8 दिन बाद। तो किसान भाई सबसे मेन तो पहले ये बता दूं कि ड्रिंचिंग से हमें क्या लाभ होता है। अभी जब मैंने पहला वीडियो डाला था इसमें फर्स्ट ड्रिंचिंग का, तो कई किसान भाई ने मुझे कमेंट्स किए थे कि जब हमने ड्रिप लगा रखी है तो हम ड्रिंचिंग क्यों करें। तो ड्रिंचिंग का किसान भाई एक प्रकार से ये समझ लीजिए, इसको डायरेक्ट पौधे को डायरेक्ट दवाई या खाद हमारी जो हम डालते हैं वो डायरेक्ट मिलती है। और ड्रिप से हम जब बहाते हैं तो ड्रिप में हमारा हज़ारों लीटर पानी बहता है, जिसके माध्यम से दवाई की जो एक कण होते हैं वो पूरे घुल जाते हैं, जिससे हमारे पौधे को पूरी रूप से मिल नहीं पाती है। एक प्रकार से मैं कह लूँ तो अगर हर एक दवाई हमारी जो ड्रिप का छेद होता है वो पौधे के पास नहीं होता है, वो आगे पीछे होता है, जिससे हमारी दवाइयाँ कहीं भी वेस्ट होती है, पौधे को पूर्ण रूप से नहीं मिल पाती है, जिसके कारण हमें ड्रिंचिंग करना ज़रूरी होता है। ड्रिंचिंग से हमारी जो खादें है, दवाइयाँ, वो सीधे पौधे को मिलती है और पौधा अपनी ग्रोथ सीधी करता है। साथ में हमारे कम खर्चे भी लगता है, हमारी सिर्फ बनियारी का खर्च लगता है इसमें सिर्फ, बाकी हमें दवाई भी कम लगती है और हमें फ़ायदा भी ज़्यादा होता है। इसलिए हम बोलते हैं कि किसान भाई की ड्रिंचिंग करना ज़रूरी है। कम से कम 2 ड्रिंचिंग तो ज़रूर करें, जिससे आने वाली आपकी परेशानी पूरी ख़त्म हो जाएगी और आपको बाद में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो ये बात होगी ड्रिंचिंग की। अगर अब मैं बात करूँ कि भाई हमें क्यों करनी है सेकेंड ड्रिंचिंग, क्या रोग के कारण करनी है, क्यों करनी है, ज़बरदस्ती ऐसा नहीं है। सेकेंड ड्रिंचिंग से आपको ये होगा कि आप में बिल्ट रोग नहीं आएगा, कॉलर रोट नहीं आएगा, डंपिंग ऑफ नहीं आएगा, साथ में आपके पौधे की जो पीलापन आता है वो भी नहीं आएगा, ग्रोथ अच्छी रहेगी, जड़ का फुटाव अच्छा होगा, जिससे पौधे की जो एक मोटाई आएगी वो अच्छी आएगी, पौधा अपनी यानी कि एक प्रकार से ग्रोथ बहुत अच्छी करेगा, जिससे आने वाले समय में जब उसमें फल फूल आएंगे तो वो काफ़ी अच्छे आएंगे। तो इसके कारण हमें ड्रिंचिंग करना जरूरी है, यानी कि बाद में हमें कोई भी इसकी परेशानी ना आए, इसके लिए हम पहले से ही प्रिपेयर हो जाएंगे। हर किसान भाई के क्षेत्र में कभी कभी नीमेटोड आता है, किसी खेत में डंपिंग ऑफ आता है, बिल्ट तो आते ही आता है, बैक्टीरिया बिल्ट, जिसमें पौधा एक तरफ से सूखना स्टार्ट हो जाता है। तो ये बड़ी बड़ी समस्या है जो छोटे छोटे हम पहले उपाय कर ले तो उससे हमारी समस्या काफ़ी हद तक कम हो जाती है। तो इसलिए हमें ड्रिंचिंग करना जरूरी है। ड्रिंचिंग में जैसे कि आप बात कर ले कि हमको ड्रिंचिंग में क्या क्या लेना है, तो आपको हमेशा पता है कि 200 लीटर हम पानी में ड्रिंचिंग का बताते हैं। तो 200 लीटर पानी आपको लेना है ड्रम में, उसमें आपको लेना है कोसाइड। जैसे कि आप देख सकते हो किसान भाई, ये कोसाइड लेना है 2000, इसमें लिखा हुआ 2000 का ही लेना, यानी कि 2000 पी जो आता है, इसमें अभी अभी 3000 का भी आने लगा, तो आपको 2000 ही लेना है। कोसाइड 2000 लेना है आपको, और इसको आधा किलो लेना है 200 लीटर पानी में। इसका जो प्राइस है वो किसान भाई 1100 से 1200 रुपये की आधा किलो के आसपास में आती है। तो इसका प्राइस आगे पीछे भी हो सकता है, पर 1100 के 1200 के बीच में ये उपलब्ध हो जाता है। इसमें आप लेंगे हम जैसे कि एक टॉनिक लेंगे, टॉनिक के रूप में आप सागरिका ले सकते हो, ह्यूमिक एसिड भी ले सकते हो, या किसी भी आप टॉनिक को अच्छी जिसमें अमीनो एसिड हो, फॉल्विक एसिड हो, ऐसे एसिड होना चाहिए, तो आप वो वाली टॉनिक ले सकते हो। साथ में हम इसमें लेंगे एक खाद, खाद के रूप में हम लेंगे 19-19। 19-19 आप किसान भाई किसी भी कंपनी की ले सकते हो, जैसे कि इफ्को है, सागर और एरिस कंपनी की है, किसी भी कंपनी की आप 19-19 ले सकते हो। 19-19 लेना है आपको 2 किलो। कोई भी आप अगर ह्यूमिक एसिड लेते हो या फिर सागरिका लेते हो तो वो लेना है आपको आधा किलो या आधा लीटर के पाउच में जो आती है, पैकेट में आती है, वो आपको लेना है आधा लीटर। तीनों का मिश्रण बनाना है और तीनों को मिश्रण बना के जिस प्रकार से हम डालते हैं उस प्रकार से आपको हर एक पौधे में 50 ml के हिसाब से डालना है। किसान भाई थोड़ी सी मेहनत ज़रूर लगेगी, लोगों को लगेगा ये जबरन का खर्चा हो रहा है, पर हर समय हम देखते हैं कि ये बाद में जाके हमें बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। आप जब आपका पौधा 40-50 दिन का हो जाएगा, जब देखना आपके पौधे में परेशानी आएगी, कहीं में जड़ गलन हो रही है, कुछ हो रहा है, तो हम उसको परेशानी को पहले ही दूर करो। तो इसके लिए कम से कम अगर 1100-2000 रुपये की आपकी ड्रिंचिंग होगी, 1100 का फंगीसाइड आएगा, 400 रुपये का ह्यूमिक एसिड आएगा और खाद आएगी 300 रुपये की, तो 2000 रुपये के ही होगा। पर आपको आगे जाके बिल्कुल परेशानी नहीं होगी। आगे जाके ये खर्चा आपको 2 गुना 3 गुना तक लगेगा और आपको आराम भी नहीं मिलेगा, आपकी फसल भी बिगड़ेगी। तो इसके लिए पहले से प्रिपेयर हो जाए और इसकी ड्रिंचिंग हर पौधे में 50 ml के हिसाब से ज़रूर करवाएं। इस प्रकार से आपको करवाने से आपको बहुत सारी एक तो निजात मिल जाएगी। अब कई किसान भाई ये बोलते हैं कि हमें कोसाइड नहीं डालना है तो क्या डालें।
तो कोसाइड के अलावा आप रेडोमिल गोल्ड डाल सकते हो, कॉपर भी डाल सकते हो, पर मैं कोसाइड इसलिए डलवाता हूँ कि इसमें दो कंटेंट है, एक तो हाइड्रोक्लोराइड है, एक ऑक्सीक्लोराइड है। ये दोनों रूप से हमें बहुत ज़्यादा मजबूती प्रदान करता है हमारे पौधों में, बहुत रूप से। एक तो कॉन्टेक्ट फंगिसाइड है तो एकदम तुरंत काम करता है और हमारे पौधों को तुरंत एक तो पीलापन से भी निकालता है, ग्रोथ अच्छी करवाता है। तो इसलिए मैं कोसाइड डलवाता हूँ कि एक बार डालो, बार बार डालने से अच्छा एक बार अच्छी चीज़ डालो तो आपको आराम बहुत अच्छा मिलेगा। तो किसान भाई, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें।